एक urgent press conference आज एक महतुपूर्ण मेशे पे बुलानी पड़ी है जैसा कि आप जानते हैं कि उपराज जपाल के माध्यम से केंद्र सरकार ने दिल्ली सरकार के आदेश जिसमें दिल्ली में होटल और सापताहिक बाजार खोलने की अनुमती दे गई थी उस आदेश को खरिश कर दिया गया है उस अंदर में आज के press conference बुलाई गई है सबसे पहले तो मैं साफ तोर पे यह बात कहना चाहूंगा कि ऐसा प्रतीत होता है कि केंद्र सरकार को दिल्ली वालों को और दिल्ली सरकार को दुख देकर उनके दुख और पीडा को देख अनन्न का अनुभव होता है it appears as if the central government derives sadistic pleasure by inflicting pain and misery on the people of Delhi and by undermining the democratically elected government of Delhi मैं साफ तोर पे केंद्र सरकार को यह कहना चाहूंगा कि आप दिल्ली में चुनी हुई सरकार के कामकाज में दखल देना हस्तक्षेप करना पूरी तरीके से बंद कीजिए और दिल्ली सरकार की authority को हमारे अधिकार शेत्र को undermine करना बंद कर दीजिए बीते कुछ दिनों में कई बार ऐसा देखा गया कि दिल्ली सरकार को और दिल्ली सरकार के आदेशों में दखल देकर उन आदेशों को बदला गया उनको पल्टा गया सबसे पहला उधारन home isolation module वो home isolation module के इजरिवाल सरकार का जिसका डंका विदेशों में बज रहा है उस home isolation module को केंदर सरकार ने खारिच कर दिया था दिल्ली सरकार ने और दिल्ली वालों ने विरोथ किया तो केंदर सरकार को वापिस निरने की पुनरस्थापना करनी पड़ी लेकिन उन्होंने हमारे home isolation के आदेश को खारिच कर दिया था दूसरा अधारन हाल ही में दिल्ली दंगों के मामले में नियाई पालेकाब में चल रहे मामले में वकीलों की नियुक्ति को लेकर जो वकील चुनी हुई दिल्ली सरकार केजरिवाल सरकार ने चुने और कोट में पेश होने का जिनको अधिकार दिया उन वकीलों को बदल दिया गया उस वकीले के पैनल को खारिच कर दिया केंदर सरकार ने और तीसरा और सबसे चौका देने वाला दुखत निरने आज आया है जिस निर्ने में चुनी हुई दिल्ली सरकार के आदेश जिसमें होटल और सापताहिक बजार यानि की होटल और वीकली मारकेट्स को खोलने की अनुमति केजरिवाल सरकार ने दी उस अनुमती को केंदर सरकार ने खारिच करती है ये तीन बड़े उधारन मैं आपको दे रहा हूं जो बीते कुछ दिनों में आपने देखा कि कैसे चुन्य हुई सरकार के हस्तक शिप में और दिल्ली वालों को पीड़ा देकर दुख देकर केंदर सरकार आनंत का नुभफ कर रही है is deriving sadistic pleasure the central government is deriving sadistic pleasure by inflicting misery on the people of Delhi and by undermining the democratically elected government of Delhi मैं तीन महत्वपून चीजें आपके सामने रखना चाहूंगा जिससे ये साफ हो जाएगा कि केंदर सरकार किस ढंग से एक सरकार को कुचलने की कोशिश कर रही है सरकार के कामकाज में हस्तक शेप कर रही है और दिल्ली वालों से कोई खासी बदला लेने की कोशिश कर रही है तीन बड़े उधारन होटल और विकली बजार के निर्देश से संबंदे तीन बड़े उधारन पहला उधारण 8 जून 2020 को केंदर सरकार ने अपना ओर्डर जारी किया पूरे देश भर के लिए और उस ओर्डर में कहा कि पूरे देश भर में अब होटल और सापताहिक बाजार खुल सकते हैं 8 जून 2020 को ये तो केंदर सरकार ने खुद कहा और पूरे देश भर में 8 जून के बाद होटल और सापताहिक बाजार खुल गए लेकिन आज जब हम दिल्ली में खोलने जा रहे हैं क्योंकि दिल्ली में हमनों समय नहीं खोले थे उस समय हाला थोड़े गंभीर थे आज जब हम दिल्ली में खोलने जा रहे हैं तो केंदर सरकार को अच्छा नहीं लग रहा दूसरा बड़ा उधारन भाजपा शासित अपने रज जहां करूना मामारी इतनी फैल गई है कि लोग अस्पताल के भार दम तोड़ रहे हैं बेड नहीं मिल रहा, वेंटिलेटर नहीं मिल रहा, इसीउ नहीं मिल रहा, होम आइसोलेशन, ओक्सीमीटर, ओक्सीजन सिलेंडर, नाम की चिडिया तक का तक लोगों को वहाँ पर नहीं पता बुरे हाल हैं, राजित बत से बत्तर हो रहे हैं, जैसे कि उत्तरपदेश, जैसे कि गुजरात जहां मृत्तिवदार आसमान चू रही है, जहां मामारी से उत्तरपदेश और गुजरात की जनता तरही माम, तरही माम कर रही है, उन दोनों राज्यों में तो केंदर सरकार न दूसरा बिंदू और तीसरा एहम बिंदू दिल्ली के आसपास satellite towns हैं जैसे कि गुड़गाओं जैसे कि नौइडा गुड़गाओं और नौइडा में तो केंदर सरकार ने hotel खोल दिये सापताहिक बाजार खोल दिये लेकिन आज केंदर सरकार कह रही है कि दिल्ली में आप होटल नहीं खोलेंगे दिल्ली में आप सापताहिक बाजार नहीं खोलेंगे ये तीन बिंदू साफ कर देते हैं कि केंदर सरकार की मंचा क्या है ये साफ कर देते हैं कि केंदर सरकार दिल्ली वालों से कोई विशेश बदला ले रही है और दिल्ली की सरकार के कामकाज में हस्तक शेप कर रही है मैं पूछना चाहूंगा केंदर सरकार से कि जब आपका 8 जून का ओर्डर ये कहता है कि हर जगा होटल खोल दिये जाएं पूरे देश में जब आपके शासित राज्ये आपकी पार्टी जहां उत्तर पदेश और गुजरात में प्रचंड बहुमत की सरकार चला रही है जहां करोना मामारी तराहिमाम तराहिमाम हो रहा है जनता का उस राज्ये में तो आप नहीं खोलने दे रहे है उस राज्ये में तो आपने खोलने दिये लेकिन दिल्ली में तो आप नहीं खोलने दे रहे है तो आपको क्या परिशानी है मैं आपको बताना चाहूंगा क्यूंकि मैंने गुजरात और उत्तरपदेश की बात करी आज केजरिवाल सरकार ने आर्थिक चक्का चलाने के लिए अर्थ व्यवस्ता को पुनर जीवित करने के लिए कई सारे मत्वपूंट कदम उठाये जिसमें एक और मत्वपूंट कदम उसकड़ी में था कि होटल और सापताहिक बाजार को शुरू करना ये फैसला इसलिए लिया गया क्यूंकि केजरिवाल सरकार ने बीते कई महीनों की घोर तपस्या के बाद नई नई रन्नीतियों के बाद करोना रूपी राक्षस को ध्वस्त करना मुम्किन करके दिखाया करोना रूपी राक्षस को ध्वस्त करके दिखाया और आज दिल्ली इस देश का एक लौता ऐसा राज्य है जहां ये कहा जा सकता है कि करोना उल्टे पाउं वापिस जा रहा है क्योंकि केजरिवाल सरकार ने और दिल्ली वालों ने मिलकर एक महत्वपून लड़ाई लड़ी जब दिल्ली में हालाद भैतर हो गए हैं तो आज यह अनिवार रहे कि अर्थव्यवस्था पूरी तरीके से शुरू हो होटल खुलें साफटाहिक मार्किट्स खुलें लेकिन आज जिन राज्यों में तराहिमाम तराहिमाम हैं जिन राज्यों में करोना से लोग मर रहे हैं उन राज्यों में तो आपने होटल खोल दिये साफटाहिक बाजार खोल दिये लेकिन दिल्ली में ना आप साफटाहिक बा चीज़ कहना चाहूंगा अर्थ व्यवस्ता को संजीवनी बूटी देने के लिए उसको फिर से मूर्चित अर्थ व्यवस्ता को जीवित करने के लिए उसमें प्रान डालने के लिए एक महत्पुन फैसला के इजरिवाल सरकार ने लिया कि होटल खोलेंगे सापताहिक मैं आपको बताना चाहूंगा इन दोनों इंडस्ट्री से होटल इंडस्ट्री से और वीकली बाजार इंडस्ट्री से कुल मिलाकर 15 से 20 लाख लोगों का प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार जुडा है उनके घर का चूला होटल इंडस्ट्री से या फिर दिल्ली मार्केट्स के व्यापार से चलता है। कि सरकार इस फैसले को होटल और वीकली बाजार को नहीं खोलने वाले अपने फैसले को वापिस ले। तो इधर आज आपने दीन उदारन गिनाए तो ऐसा अचानक से क्या हो गया कि पहले सपोर्ट कर रहे जो नहीं कर रहे थे इसके पीछे मोटी क्या हो यह तो वही बताएंगे यह तो केंदर सरकार ही बताएगी कि क्यों उन्होंने इस प्रकार से एक लोकतांत्रिक ढंग से और तीन बड़े उदारन मैंने आपको दिये होम आईसोलेशन को खारिच करना वकीलों की न्यूपती को खारिच करना और अब होटल और वीकली मार्केट्स कोलने वाले उस आदेश को खारिच करना यह तीनों चीजे दिखाता है कि शायद केंदर सरकार को दुख में सुख की आदत है दूसरे के दुख से जो वेक्ति सुख लेता है जिसे अंग्रेजी में सेडिस्टिक प्लेजर कहते हैं शायद उन्हें हमारे दुख में दिल्ली वालों को दुख में देखकर आनंद का नुभव होता है यही नजर आता है मुझे तो यही एकलौता कारण है शायद जिस वजा से केंदर सरकार इस प्रकार के अठपटे फैसले ले रही है अरे भाई जब आपने नौईडा में खोल दी होटल गुडगाओं में खोल दी होटल गुजरात और उत्तरपदेश जो ऐसे दो राज्यों करनाटक भी करनाटक जहां पर बूरी हालत है रोज खोल दी होटल उन राज्यों में मार्केट्स खोल दी और जहां हालात समान नहीं हो गए जहां केजरिवाल सरकार के राम बांड ने करोना रूपी राक्षस को ध्वस्त कर दिया उस राज्ये में नहीं खोलने दे रहे है इसका जवाब तो वहीं बताएंगे अगर फ्रेजाईल है फ्रेजाईल का मतलब क्या होता है कि स्थिती सुधर गई है लेकिन आप पता नहीं कि क्या ये स्थिती वापिस खराब हो सकती है कि नहीं हो सकती उस राज्ये में जहां स्थिती सुधर गई है लेकिन आपको फ्रेजाईल लग रहा है आप नहीं खोल रहे है लेकिन उन राज्यों में जहां स्थिती फ्रेजाईल नहीं बहुत खराब है बत्तर से बत्तर स्थिती है लोग मर रहे है जहां रिकवरी रेट बहुत का खराब है infection rate बढ़ता जा रहा है मृत्यूदर बढ़ती जा रही है उन राज्यों में कोल दिया अब इसका क्या तर्क है इसका क्या मतलब है ये तो समझ के परे है ये तो logic के परे है ये तो यही दिखाता है कि ये सरकार हमारे दुख में आनंद अनुबफ्क करने के लिए बैठिये कोई और सवाल किसी को शुक्रिये